हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? I hope you all are well. तो स्टूडेंट्स, हमारा क्या चल रहा था? प्रोडक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस। तो एक वीडियो उसमें हो चुका था, NaCl और सल्फ्यूरिक एसिड का हमने इलेक्ट्रोलाइसिस देख लिया था और क्या-क्या प्रोडक्ट्स बनते हैं वो भी हमने देख लिया था। और इस वीडियो में आज हम देखेंगे electrolysis of aqueous copper sulphate का, ठीक। तो इनर्ट electrodes के लिए भी देख लेंगे और, अ, रिएक्टिव electrodes के लिए भी देख लेंगे। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले देखो, ये मैंने एक, अ, सेल बना दिया है, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। देखो आयंस होंगे इधर एक्वस सॉल्यूशन, अ, सॉल्यूशन में आयंस होंगे, ठीक। वाटर के भी आयंस होंगे और जो आपने इलेक्ट्रोलाइट डाला है उसके भी आयंस होंगे, पॉजिटिव आयंस होंगे और नेगेटिव आयंस होंगे। अब देखो पॉजिटिव किधर की तरफ जाएँगे, नेगेटिव की तरफ जाएँगे, ठीक। तो नेगेटिव की तरफ जाएँगे अगर कैटायन तो उनको क्या मिलेंगे, इलेक्ट्रॉन। और अगर इलेक्ट्रॉन मिलते हैं, इलेक्ट्रॉन अगर गेन होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, रिडक्शन। मतलब उसका क्या हो रहा है, आयन का रिडक्शन हो रहा है। तो ये रिडक्शन हो रहा है इस इलेक्ट्रोड पे, और जिस इलेक्ट्रोड पे रिडक्शन होता है उसको बोलते हैं कैथोड। और कंफ्यूज ना हो इसलिए सी से कैटायन और सी से कैथोड, तो कैटायन जाएगा कैथोड पे, ठीक। और जो नेगेटिव आयन होंगे वो किधर जाएँगे, आ, उनका वैसे ही ऑक्सीडेशन होगा, और जिस इलेक्ट्रोड पे ऑक्सीडेशन होता है उसको कहते हैं एनोड। इतना समझ में आया। अब देखो copper sulphate अगर, आ, हमने वाटर में डाला है तो सबसे पहले copper sulphate क्या होगा, आयनाइज होगा, सी you to positive और S O four two negative में। और वाटर भी क्या होगा, आयनाइज होगा, एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव में। ये समझ में आया। अब देखो ये पॉजिटिव आयन है, ये किधर जाएँगे, कैथोड पे जाएँगे, ठीक। जाएँगे तो दोनों कैथोड पे, पर रिएक्शन केवल एक करेगा, कंपटीशन होगा इन दोनों के बीच। ये पिछली वीडियो में भी पढ़ाया है मैंने। और देखो ये दोनों कहाँ जाएँगे, एनोड पे जाएँगे, और रिएक्शन केवल एक ही होगी। अब देखते हैं कैसे कैसे रिएक्शंस होती हैं। देखो एट कैथोड, कैथोड पे क्या होता है, तो देखो क्या क्या हो सकता है। कैथोड पे सी यू जा सकता है, सी you to positive, और एच पॉजिटिव जा सकता है। तो देखो सी you to positive जाएगा और उसको, आ, उसको टू इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे, ठीक, उसको टू इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे और वो सी you solid में चेंज हो जाएगा और क्या करेगा, डिपॉजिट हो जाएगा इलेक्ट्रोड पे, मतलब चिपक जाएगा। ये समझ में आया। एक ये हो सकता है। दूसरा क्या हो सकता है, जो एच पॉजिटिव है, वो जाए, उसको वन इलेक्ट्रॉन मिले और वो एच एटम में चेंज हो जाए। और ये क्या है? प्राइमरी प्रोडक्ट है। वैसे ही दो एच आपस में मिलके एच टू बना देंगे, तो ये सेकेंडरी प्रोडक्ट हुआ। ठीक, तो अब देखो या तो यहाँ टू से इंटू कर लो, बैलेंस हो गई, या तो यहाँ हाफ कर लो, बैलेंस हो गया। अब देखो इसी को थोड़ा आगे बढ़ा देते हैं। एच टू ओ टूट के बनता है आयनाइज होके एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव में। ठीक, अब एच पॉजिटिव इन दोनों रिएक्शंस को मिला दो, एच पॉजिटिव की जगह ये लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। तो हम ये कह सकते हैं वाटर को इलेक्ट्रॉन मिला तो प्रोडक्ट क्या बना, half H two plus O H negative. ठीक है, तो अब ये क्या है, फाइनल रिएक्शन है, इसको लिख सकता हूँ अब। तो देखो एच टू ओ को इलेक्ट्रॉन मिलता है और ये हो जाता है O H negative plus half H two. अब देखो कैथोड पे इन दोनों का, इन दोनों आयंस का क्या होगा, कंपटीशन होगा, सी you to positive और एच पॉजिटिव का। अब कौन सी रिएक्शन होगी, देखो कैथोड पे क्या होता है, रिडक्शन होता है। ठीक, तो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा वो रिएक्शन कैथोड पे होगी। स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल जिसका ज़्यादा होगा वो कैथोड पे वो रिएक्शन होगी। तो देखो कौन सी रिएक्शन होगी, मतलब कौन डिस्चार्ज होगा, एच पॉजिटिव डिस्चार्ज होगा या C you to positive discharge होगा कैथोड पे। तो रिडक्शन पोटेंशियल आपको पता है हाइड्रोजन का कितना होता है, जीरो वोल्ट होता है, जीरो पॉइंट जीरो वोल्ट। ठीक, और सी यू का कितना होता है, पॉइंट थ्री फोर वोल्ट इतना होता है। तो कौन सी रिएक्शन होगी जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा, तो ये वाली होगी। ठीक, ये वाली। ये बात आई समझ में। अब देखते हैं एट एनोड, एनोड पे क्या होता है। देखो एनोड पे कौन-कौन जाएंगे, S O four two negative जाएगा और ओ एच नेगेटिव जाएगा। अब देखो सबसे पहले आ, हम देखते हैं अगर ओ एच नेगेटिव जाएगा तो क्या होगा, ओ एच नेगेटिव जाएगा, ठीक, और इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, ओ एच में चेंज होके ये इलेक्ट्रॉन लूज किया, ये हो गया। अब देखो ये ओ एच क्या है, प्राइमरी प्रोडक्ट है। ठीक, अब देखो इसी रिएक्शन को मैं आगे बढ़ाता हूँ।
एच टू ओ टूटा किसमें, O H, H positive plus O H negative में। अब ओ एच नेगेटिव की जगह मैं ये लि-, ये लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। तो एच टू ओ टूटा एच पॉजिटिव प्लस, इसको लिख लेता हूँ इसकी जगह पे O H plus one electron. ये समझ में आया इतना। अब देखो ये ओ एच क्या है, फ्री रेडिकल है, बहुत रिएक्टिव होता है, अनस्टेबल होता है इसलिए। तो फिर ये फोर ओ एच आपस में मिलके एच टू ओ और ओ टू बना देते हैं। ठीक, अब बैलेंस करो, यहाँ एच कितने हैं, फोर हैं, तो यहाँ भी टू करना पड़ेगा। इतनी बात आ गई समझ में। अब देखो अगर इसको फोर किया मैंने तो अब यहाँ भी फोर करना पड़ेगा, यहाँ भी फोर करना पड़ेगा और यहाँ भी फोर करना पड़ेगा। ठीक, तो अब इसको हटा दो, इसके जगह पे ये है। अब देखो कितने एच टू ओ इन्वॉल्व हैं इस रिएक्शन में। देखो फोर थे, पर बाद में प्रोडक्ट्स बने टू एच टू ओ बने, वो सॉल्यूशन में वापस चले गए। तो टोटल कितने में फिर ये माइनस कर दो, टू एच टू ओ इन्वॉल्व है। ठीक, तो two H two O involve है। ये समझ में आ गया ना। तो इसको फिर यहाँ से हटा दो। अब मैं इस रिएक्शन को, ओवरऑल रिएक्शन को लिख सकता हूँ ऊपर, बिल्कुल लिख सकता हूँ। तो देखो H two O is equal to four H positive plus O two plus four electron, ये हो गया। अब देखो एक ही हो सकता है, दूसरा क्या हो सकता है, S O four two negative, तो इसका ऑक्सीडेशन हो सकता है, तो S two O eight two negative plus two electron release, ये हो सकता है। देखो यहाँ पे ऑक्सीडेशन एस का नहीं हो रहा है, ओ का हो रहा है, क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट एस की फुल है सिक्स। अब देखो बैलेंस करो, यहाँ टू एस है, यहाँ भी टू कर दिया मैंने, इतना आगे समझ में। अब देखो इन दोनों में कौन सी होगी, किसका ऑक्सीडेशन होगा एनोड पे। तो देखो एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। ठीक, तो इसका मतलब जिसका रिडक्शन पोटेंशियल कम होगा वो एनोड पे डिस्चार्ज होगा, उसकी रिएक्शन एनोड पे होगी। तो देखो इसका रिडक्शन पोटेंशियल जो है वो 1.96 वोल्ट है, और यहाँ पे ओ एच नेगेटिव का जो है 1.23 वोल्ट है। तो देखो कौन सी होगी, ये वाली होगी।
तो अब ओवरऑल रिएक्शन कौन सी होगी? देखो ये दोनों हो रही है ना, एक ये और एक ये, ये तो समझ में आ गया। यहाँ मान लेता हूँ साइन ये और ये। अब देखो ओवरऑल रिएक्शन यहाँ फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं और यहाँ ओनली टू इलेक्ट्रॉन्स है। तो मैंने क्या बताया था कि अगर ओवरऑल रिएक्शन लिखनी है तो इलेक्ट्रॉन्स कितने होने चाहिए, मतलब सेम होने चाहिए दोनों में। तो यहाँ मैं टू से इंटू कर लूँगा, ठीक, टू से इंटू कर लिया। अब इलेक्ट्रॉन्स नहीं लिखने हैं, केवल जो बाकी के आयंस या प्रोडक्ट्स हैं वो लिखने हैं। तो देखो C U two positive overall reaction, C U two positive, ठीक। अब यहाँ तो कुछ नहीं है, अब यहाँ है, ठीक। ये कितना था, टू एस टू था, plus two S two O is equal to C U two C U होगा, ये भी टू सी you positive, तो टू सी यू और ये है plus four H positive plus O two, ठीक। तो देखो एनोड पे ओ टू क्या होगी, बबल्स के रूप में लिबरेट होगी, ठीक। तो ये समझ में आ रहा है। तो ये ओवरऑल रिएक्शन हमारे पास हो गई, ठीक। तो अब हम देखते हैं कि अगर हम रिएक्टिव electrodes यूज़ करें, यहाँ पे तो हमने प्लेटिनम रॉड यूज़ की थी, या गोल्ड की कर लो, या ग्रेफाइट की कर लो, या कॉपर की कर लो, ठीक। और हाँ, एक चीज़ और है, यहाँ सॉल्यूशन में S O four two negative ions भी हैं, तो दोनों तरफ लिख लो। और देखो एच पॉजिटिव और S O four two negative मिलके S two S O four बना देते हैं, ठीक। तो one S O four two negative के लिए टू एच पॉजिटिव चाहिए ना, तो बैलेंस करने के लिए फिर हमें यहाँ टू लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये फोर एच पॉजिटिव है, ठीक। ये हो गया। अब देखो ये S two S O four बना रहा है, तो मतलब जो सॉल्यूशन होगा वो एसिडिक होगा। तो जैसे जैसे इलेक्ट्रोलाइसिस होते जाता है, जैसे जैसे ये रिएक्शंस होती जाती है, वैसे वैसे क्या होता है, पीएच वैल्यू डिक्रीज होता है। पीएच वैल्यू क्या होती है, डिक्रीज होती है। तो सॉल्यूशन क्या होते जाता है, acidic. Electrolysis of copper sulphate using copper electrodes. तो देखो जो अब ये electrodes होंगी वो कॉपर की होंगी, ठीक। और देखो कैथोड पे ये दोनों अट्रैक्ट होंगे, पर रिएक्शन जो इससे पहले वाले में हुई है कैथोड पे वही होगी। तो एट कैथोड क्या हुआ था, सी you to positive को टू इलेक्ट्रॉन्स मिले थे और सी you solid में चेंज हो जाएगा और इलेक्ट्रोड पे क्या होगा, डिपॉजिट हो जाएगा कैथोड पे। और एट एनोड पे क्या होगा, अब देखो एनोड पे क्या है, S O four two negative और ओ एच नेगेटिव जाएँगे, वो तो अट्रैक्ट होंगे ही होंगे, पर यहाँ इलेक्ट्रोड क्या है, रिएक्टिव है, सी यू की है, तो वो भी इलेक्ट्रॉन रिलीज कर सकता है। तो देखो क्या पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं। तो पहली तो यही बनेगी कि C you two electron release कर दे, लूज कर दे इलेक्ट्रोड पे और खुद सॉल्यूशन में सी you to positive बन के आ जाए। तो देखो C U, C you two positive बन के सॉल्यूशन में आ गया और टू इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोड पे रिलीज कर दिए। दूसरा क्या हो सकता है, ओ एच नेगेटिव क्या हो जाए, ऑक्सीडाइज हो जाए, ठीक। तो ये रिएक्शन आपको बताई थी, plus O two plus four electron release. Third क्या हो सकता है, S O four two negative क्या हो जाए, ऑक्सीडाइज हो जाए। तो S O four two negative S two O eight two negative plus two electron release. तो यहाँ टू है तो बैलेंस करने के लिए टू, ठीक। तो ये पॉसिबिलिटीज़ हैं। अब देखो एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, तो इसका मतलब जिसका रिडक्शन पोटेंशियल सबसे कम होगा वो रिएक्शन वहाँ होगी। कहाँ होगी, एनोड पे होगी। तो देखो सी यू का कितना है सबको पता है, पॉइंट थ्री फोर वोल्ट है, और ओ एच नेगेटिव का ये है हमारे पास वन पॉइंट टू थ्री वोल्ट है, और S O four two negative का कितना है, वन पॉइंट नाइन सिक्स है। तो सबसे कम किसका है, इसका है, तो ये रिएक्शन एनोड पर होगी। ओके, तो देखो ओवरऑल रिएक्शन क्या होगी अब, सी you to positive है तो C you two positive plus C U is equal to C U plus C you two positive, यही होगी, ठीक। और S O four two negative भी दोनों तरफ है तो यहाँ भी प्लस कर दो। समझ में आ गया। अब देखो जितने सी यू टूट के आ रहे हैं उतने सी यू क्या हो रहे हैं, यहाँ डिपॉजिट हो रहे हैं। तो कॉन्सेंट्रेशन सी यू का, सी you to positive का सॉल्यूशन में चेंज नहीं हो रहा है, कॉन्सेंट्रेशन चेंज नहीं हो रहा है, क्योंकि देखो वाटर भी क्या हो रहा है, वाटर की भी कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, ठीक, और सी यू का कॉन्सेंट्रेशन भी बना हुआ है, जितने आ रहे हैं उतने ही जा रहे हैं। ठीक, तो कॉन्सेंट्रेशन तब क्या है सी यू का, सी you to positive का चेंज नहीं हो रहा है। और देखो ये इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस मेटलर्जी में बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे हम बहुत सारे मेटल्स का प्योरिफिकेशन कर सकते हैं। देखो कैसे, यहाँ पे आप प्योर इलेक्ट्रोड लो और यहाँ पे इम्प्योर इलेक्ट्रोड लो। अब देखो आयंस यहाँ से आएंगे और यहाँ डिपॉजिट हो जाएंगे। ठीक, और जो मड होगा ना, जो इम्प्योरिटीज़ होगी वो क्या होगा, यहाँ पे, आ, नीचे सेटल डाउन हो जाएंगी। समझ में आ रहा है? ठीक, तो ऐसे करके हम बहुत सारे, अ, मेटल्स का प्योरिफिकेशन कर सकते हैं, वो भी हाई क्वालिटी में, जैसे कि, अ, हो गया सोडियम का, मैग्नीशियम का, एल्यूमिनियम का, और कॉपर का तो करते ही करते हैं। ठीक, तो ठीक है, I hope समझ में आ गया होगा। तो thank you.